Shahi Pathshala YouTube channel पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तिरपनवीं पचपनवीं BPSC मुख्य परीक्षा के स्टैटिक्स के प्रश्न को हम लोग हल कर रहे हैं। पिछले दो वीडियो में हम लोगों ने प्रश्न संख्या नौ और प्रश्न संख्या दस के एक प्रश्न को बना लिए हैं। आइए उसके आगे हम लोग हल करना शुरू करते हैं। जो लोग BPSC मुख्य परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं उन लोगों के लिए यह बहुत ही इम्पोर्टेंट वीडियो है, क्योंकि gs paper 1 के तीसरे खंड में स्टैटिक्स आपसे पूछा जाता है और छत्तीस छत्तीस नंबर के दो प्रश्न के उत्तर चार में से देने होते हैं। यदि आपका दोनों के दोनों प्रश्न सही होता है तो निश्चित रूप से आपको बहत्तर के बहत्तर अंक मिलने की संभावना होती है। इसलिए निश्चित रूप से आप Shahi Pathshala के साथ बने रहिए और स्टैटिक्स आपको बहुत आसान लगने लगेगा। एक विद्यार्थी का प्रश्न था कि सिर्फ उत्तर देना है या पूरा डिटेल में बना कर दिखाना है, तो मेंस पेपर में पूरे डिटेल में आपको बना कर दिखाना है, पूरे प्रोसेस को कि इस प्रकार से मैंने उत्तर सहित बनाया। कैलकुलेशन मैं इसलिए यहाँ पर ज़्यादा नहीं दिखाता हूँ क्योंकि कैलकुलेटर ले जाने की इजाज़त होती है BPSC Mains के एग्जाम में, इसलिए आपको कैलकुलेशन यहाँ पर ज़्यादा देखने की ज़रूरत नहीं है। कैलकुलेशन तो आप अंदर में एग्जाम हॉल में भी कैलकुलेटर से करेंगे, इसलिए ज़्यादा कैलकुलेशन मैं नहीं दिखाता हूँ। तो आइए एक प्रश्न हम लोग बना चुके हैं, प्रश्न संख्या क पिछले वीडियो में हम आपको बता चुके हैं। अब हम लोग क्या करेंगे कि दूसरा प्रश्न यहाँ पर बनाएंगे, प्रश्न संख्या ख। दूसरा प्रश्न क्या पूछा है कि व्यय की औसत वार्षिक वृद्धि दर प्राप्त कीजिए। किसका औसत वार्षिक वृद्धि दर कहा है? व्यय का। तो आइए सबसे पहले ग्राफ देखते हैं। यहाँ पर बहुशलाखा लेखा चित्र है, तो इसमें व्यय के बारे में कहीं आपको यहाँ देखिए बिक्री दिया हुआ है, लाभ दिया हुआ है, इक्विटी दिया हुआ है, व्यय दिया हुआ नहीं है। तो व्यय किसको कहते हैं वो समझिए। मैंने पिछले वीडियो में इस बात की थोड़ी चर्चा की है, यहाँ पर भी कर रहा हूँ, ध्यान से समझिएगा, क्योंकि यही छोटी-छोटी बात यदि आप नहीं समझते हैं तो आपसे स्टैटिक्स छूटने की संभावना होती है। एग्जामिनेशन हॉल में ऑन प्रेशर आप इन बातों को समझ नहीं पाते हैं, इसलिए समझिएगा कि व्यय क्या होता है। यहाँ कंपनी की बात हो रही है और कंपनी में जो प्रोडक्शन का लागत होता है उसको व्यय कहते हैं। प्रोडक्शन यानी जो आप तैयार कर रहे हैं वस्तु, उस वस्तु को तैयार करने में जो कुछ लागत होता है उस लागत को क्या कहते हैं? व्यय कहते हैं। ठीक है। और वस्तु जो तैयार होता है, तैयार वस्तु को जब बाजार में उतारते हैं, बाजार में बेचते हैं, बाजार में भेजते हैं, तो जो बिक्री के बाद, उस वस्तु के बिक्री के बाद जो आपको पैसा आता है उसको आय कहते हैं। यानी ये जो बिक्री है ये आपका आय होता है। ठीक है।
अब यहाँ पर एक सूत्र मैं लिख रहा हूँ, यानी आय यदि आपसे पूछेंगे कि आय क्या होता है तो आय में व्यय और प्लस लाभ जो है दोनों मिला हुआ रहता है। व्यय प्लस लाभ बराबर क्या होगा, आय होगा। अब आपसे पूछा कि व्यय, तो व्यय क्या करेंगे, आय। आय यानी क्या, बिक्री। आय के बदले क्या लिखेंगे, बिक्री। तो बिक्री में जब लाभ घटाएंगे तो व्यय प्राप्त होगा। बिक्री का टेबल आप ग्रीन में देख रहे हैं बहुशलाका में, और लाभ का आपका बहुशलाका रेड कलर में दिया हुआ है। तो 1000 में से 500 जब आप घटाएंगे तो उन्नीस सौ संतानवे में व्यय पता चलेगा। यदि 1250 में से 750 घटाएंगे तो यहाँ पर क्या होगा, आपको उन्नीस सौ अंठानवे में व्यय प्राप्त होगा। 1750 में से 500 घटाएंगे तो उन्नीस सौ निन्यानवे में व्यय प्राप्त होगा। 2500 में 750 घटाएंगे तो वर्ष 2000 में व्यय प्राप्त होगा। 3500 में 2500 घटाएंगे तो वर्ष 2001 में व्यय प्राप्त होगा। ठीक है, तो व्यय प्राप्त करने के बाद जिस प्रकार से पहले प्रश्न में बिक्री की औसत वार्षिक वृद्धि दर आपने ज्ञात किया था, उसी प्रकार से यहाँ पर क्या करेंगे, व्यय की औसत वार्षिक वृद्धि दर भी ज्ञात कर लेंगे। आइए इसका सॉल्यूशन देखते हैं। यहाँ पर सबसे पहले मैंने क्या किया कि पांचों वर्षों के लिए व्यय निकाल लिए। व्यय के लिए सूत्र मैंने पीछे भी बताया कि बिक्री माइनस लाभ बराबर होता है व्यय। बिक्री किसको बोलते हैं, जो आय है, वस्तु को बेचने के बाद जो पूंजी होता है उसको आय बोलते हैं या बिक्री बोलते हैं। तो वर्ष उन्नीस सौ संतानवे में बिक्री था 1000 का, लाभ था 500, तो व्यय हुआ हमारा 500। उन्नीस सौ अंठानवे में बिक्री था हमारा 1250 का, लाभ था 750, तो व्यय हुआ हमारा 500। उन्नीस सौ निन्यानवे में बिक्री था हमारा 1750, लाभ था मात्र 500 रुपया, तो व्यय कितना हो गया था 1250। उसके बाद यदि 2000 में बात करूं ईस्वी या साल 2000 में, तो बिक्री था आपका 2500, लाभ था 750, यानी आपका व्यय जो था वह 1750 था। उसी प्रकार से 2001 में 3500 रुपया कुल आय था, लाभ था 2500 रुपया, यानी व्यय क्या था आपका 1000 रुपया। तो जब यह आप व्यय ज्ञात कर लेते हैं तो प्रत्येक वर्ष के लिए वृद्धि ज्ञात कर लेंगे। वृद्धि कैसे ज्ञात करेंगे कि इस दोनों का डिफरेंस निकाल लेंगे और जहां से बढ़ना शुरू हुआ उसमें भाग दे देंगे। तो यहाँ पर तो वृद्धि हुई नहीं है, 500 से 500 ही रह गया है, संतानवे से अंठानवे एक वर्ष के दरमियान कोई वृद्धि नहीं हुई है, मतलब ये वृद्धि हो गया पहले वर्ष में जीरो। दूसरे वर्ष की वृद्धि की यदि बात करूं तो यहाँ देखिए 500 से बढ़कर कितना हो गया है, 500 से बढ़कर कितना हो गया है 1250, यानी वृद्धि कितना है तो वृद्धि आपका 750। कहाँ से वृद्धि होना शुरू हुआ है तो 500 से वृद्धि होना शुरू हुआ है, तो बटे में 500 और प्रतिशत निकालना है इसलिए 100 से गुना कर देंगे। तो ये हो गया हमारा व्यय का वृद्धि दर या व्यय का वृद्धि प्रतिशत। इसी प्रकार से चारों वर्षों के लिए निकाल लेंगे और सबको जोड़कर जब 4 से भाग देंगे तो आपका प्राप्त हो जाएगा व्यय के औसत वार्षिक वृद्धि प्रतिशत। यहाँ पर मैंने चारों वर्ष के लिए निकाल लिया है। उन्नीस सौ अंठानवे में क्या हुआ कि वृद्धि दर जीरो हो गया। क्यों? क्योंकि 500 से 500 ही रह गया था, तो 500 में 500 घटाएंगे तो जीरो हो गया। जीरो में गुना भाग करने के बाद आपको जीरो ही प्राप्त होगा। उसके बाद वर्ष 1999 में व्यय की वृद्धि दर क्या थी, 500 से बढ़कर 1250 हुआ था, तो दोनों का डिफरेंस निकाले, यहाँ पर 750 आया, गुना 100 यहाँ पर किए, अब बटे में 500, बटे में 500, जब आप इसको सॉल्व करते हैं तो 150% होता है। उसके बाद वर्ष 2000 में क्या हुआ, व्यय की वृद्धि दर 1750 में 1250 घटाए तो आपके पास 500 हुआ और गुना 100 है, गुना 100 किए, बटे में है 1250, बटे में दिए 1250। अब इसको आप सॉल्व करेंगे, गुना भाग करेंगे तो 40% आया। मैं फिर से आपको बता दूं कि BPSC Mains Exam में स्टैट बनाने के लिए कैलकुलेटर का उपयोग किया जाता है, इसलिए कैलकुलेशन पर आप ज़्यादा ध्यान नहीं दीजिए कि कैसे कटाएंगे, आप डायरेक्ट कैलकुलेटर में गुना भाग वहाँ पर कर सकते हैं। उसके बाद वर्ष 2001 में व्यय की वृद्धि दर क्या होगा कि एक, वहाँ पर क्या है कि व्यय घट गया है, व्यय कम हो गया है। मैं फिर पीछे लेकर चलता हूँ, फिर समझ में आ जाएगा। यहाँ देखिए क्या है कि 2000 में था 1750 व्यय और 2001 में व्यय कितना रह गया 1000, यानी कि इस बार हमेशा बढ़ रहा था व्यय, यहाँ पर व्यय घट गया है, इसलिए मान जो है ऋणात्मक आ रहा है। तो यहाँ पर क्या हुआ कि 1000 में 1750 घटाएंगे तो माइनस सात सौ पचास होगा, गुना 100 है तो गुना 100 किए बटे 1750 है तो बटे 1750 किए। जब आप इसको हल करेंगे तो आपका बयालीस दशमलव आठ आएगा, चूँकि ये माइनस में आ रहा है, माइनस में मान है तो क्या हुआ माइनस में आ गया। अब इस चारों को जोड़ने के बाद 4 से भाग दे देंगे। कैसे करेंगे, यहाँ देखिए सबसे पहले जीरो है, जीरो क्यों लिखे, कुछ विद्यार्थियों का मानना होगा कि जीरो किस लिए लिखे, जीरो नहीं भी लिखते। यदि आप जीरो नहीं भी लिखेंगे तो उत्तर तो वही आएगा, लेकिन जीरो नहीं लिखने पर गलती से आप लोग क्या करेंगे, कभी-कभी 3 से भाग दे देंगे और जैसे ही यहाँ 3 से भाग देंगे उत्तर हो जाएगा गलत, इसलिए मैं जीरो भी लिख दिया हूँ यहाँ पर।
सबको जोड़ना है तो 150 प्लस 40 प्लस मैंने दिया है, लेकिन ये क्या है, ऋणात्मक मान है, माइनस बयालीस दशमलव आठ है। जब इस दोनों को जोड़ करके कितना होगा 190, 190 में बयालीस दशमलव आठ घटाएंगे तो एक सौ सैंतालीस दशमलव दो आएगा, उसमें चार से भाग देंगे तो हो जाएगा आपका छत्तीस दशमलव आठ प्रतिशत। व्यय की औसत वार्षिक वृद्धि दर प्राप्त हुआ आपका कितना, छत्तीस दशमलव आठ प्रतिशत, जो सही उत्तर है। ठीक है, आइए चलते हैं तीसरा प्रश्न गौ बनाने के लिए। तीसरा प्रश्न जो क ख के बाद ग है, क्या है? उस वर्ष में जिसमें लाभ प्रतिशत में अधिकतम वृद्धि हुई हो, इक्विटी में प्रतिशत वृद्धि क्या थी? कहने का मतलब उस वर्ष में जिसमें लाभ प्रतिशत सबसे ज़्यादा वृद्धि हुआ है, जिस वर्ष में लाभ प्रतिशत सबसे ज़्यादा वृद्धि हुआ है उसी वर्ष में आपको इक्विटी में प्रतिशत वृद्धि निकाल कर दिखाना है। ठीक है, तो बहुशलाका ग्राफ में भी आप देख सकते हैं, यहाँ से देखने से पता चलेगा लाभ का वृद्धि आपको प्रतिशत निकालना है। सबसे पहले क्या करेंगे हम लोग कि सभी चारों वर्षों के लिए यहाँ जैसे कि 500 से बढ़ गया 750, तो 250 की वृद्धि हुई कितने में से, जहाँ से वृद्धि शुरू होता है उसको लिखते हैं नीचे, तो 500 में से इसलिए 100 में कितना, ये करेंगे तो दो जीरो दो जीरो कैंसिल हो जाएगा और इसको कटाएंगे तो 50 टाइम्स, मैंने 50 प्रतिशत वृद्धि हुई पहली बार। दूसरे बार देखिए वृद्धि नहीं होकर के क्या हुआ है, कमी हुआ है, तो जि-, जितना यहाँ से 500 से बढ़कर 750 हुआ, 750 से बढ़कर 500, यानी इस बार जो है 50% कमी हो गया होगा, या 50% नहीं कुछ कम ही हो रहा होगा। उसके बाद यदि फिर देखेंगे तो 500 से 750 बढ़ गया, तो इस बार निश्चित रूप से 50% फिर से वृद्धि हुआ। और यदि 750 से देखेंगे तो अगली बार क्या हुआ है, 2500 हो गया है। तो 750 से जो 2500 हुआ, यानी सर्वाधिक वृद्धि जो है वर्ष 2001 में देखी गई है। लेकिन यह आपको बना कर दिखाना है। आइए बना हुआ है मेरा, वहां ले चलते हैं। यहाँ पर तीसरा प्रश्न है, वर्ष उन्नीस सौ अंठानवे में लाभ प्रतिशत में वृद्धि कितना हुआ, तो 750 में से 500 घटाएंगे तो बचेगा आपके पास 250, और गुना 100 है तो गुना 100 किए, और बटे में 500 है तो 500 बटे में दिए। इस प्रकार से 50% वृद्धि हुई। वर्ष 1999 में लाभ प्रतिशत में वृद्धि कितना हुआ, तो इस बार क्या हुआ कि वृद्धि नहीं हो रही बल्कि कमी हो रही है, तो कितना कम हो रहा है प्रतिशत में वो देख लेते हैं। क्या हुआ कि 500 हुआ था 750 से घटकर, तो 500 माइनस साढ़े सात सौ कर दिए और बटे में जहां से घटना या बढ़ना शुरू हुआ उसको नीचे, फिर 100 से गुना किए तो इस प्रकार से आया हमारा 250 माइनस में गुना 100 बटे 750। इसको जब आप हल करेंगे तो कितना आएगा आपका माइनस तैंतीस दशमलव तीन तीन प्रतिशत।
उसके बाद आगे क्या है, उसके बाद तीसरा है आपका वर्ष 2000 में लाभ प्रतिशत में वृद्धि। तो फिर से क्या था कि साढ़े पाँच सौ से साढ़े सात सौ हो गया था। तो पहले यानी उन्नीस सौ अंठानवे के तरह 2000 में भी वृद्धि हुई है 50% की। वर्ष 2001 में क्या हुआ कि साढ़े सात सौ से बढ़कर 2500 हो गया। तो 2500 में साढ़े सात सौ घटाए तो 1750 हुआ, और जहां से बढ़ना प्रारंभ होता है उसको नीचे और 100 से गुना करते हैं। तो इस प्रकार से साढ़े सत्रह सौ गुना एक सौ बटे सात सौ पचास, ये करने के बाद जब इसको आप हल करेंगे तो दो सौ तैंतीस दशमलव तीन तीन प्रतिशत प्राप्त होता है। अब आपसे पूछा कि सबसे अधिक प्रतिशत वृद्धि किस वर्ष में हुई थी, तो यहाँ से स्पष्ट हो जाता है कि वर्ष 2001 में जो है लाभ में सबसे अधिक वृद्धि हुई थी। प्रश्न में कहा था जिस वर्ष में लाभ में सबसे अधिक प्रतिशत वृद्धि होती है उसी वर्ष का आपको इक्विटी प्रतिशत वृद्धि निकालकर दिखाना है। यहाँ स्पष्ट हो गया है, अतः लाभ में सर्वाधिक वृद्धि प्रतिशत वर्ष 2001 में हुई थी, इसलिए वर्ष 2001 में इक्विटी में प्रतिशत वृद्धि, इसलिए वर्ष 2001 में इक्विटी में प्रतिशत वृद्धि 1250 माइनस 650 बटे 650 होना चाहिए यहाँ पर, ठीक है। ये जो 600 लिखा हुआ है यहाँ पर कितना होना चाहिए, 650। तो 1250 में 650 घटाएंगे तो आपके पास 600 बचेगा, गुना में है 100 तो गुना में 100, ये 650 होगा यहाँ पर जो आगे लिखा हुआ भी है 650। और जब आप इसको हल करेंगे तो ये हो जाएगा 92.33 प्रतिशत। तो ये हो गया आपका अभिष्ट उत्तर प्रश्न तीसरा के लिए, गौ के लिए। अब आइए चौथा और अंतिम प्रश्न देख लेते हैं, दसवां का। यहाँ पर चौथा प्रश्न है, क्या लिखा है कि किस वर्ष में व्यय सबसे ज़्यादा है, व्यय जो है किस वर्ष में सबसे ज़्यादा है। तो यहाँ पर इस टेबल से भी आप देख सकते हैं, इस टेबल से भी पता चलेगा कि व्यय जो है किस वर्ष सबसे ज़्यादा है। वर्ष 2000 में जो है कि व्यय सबसे ज़्यादा है। तो इसको आप चाहें तो यही चीज़ वहाँ पर छाप के दिखा सकते हैं प्रश्न घ में भी, और या फिर इसको मैंने भाषागत भी लिखा है तो भाषागत लिखकर भी आप दिखा सकते हैं। इस प्रकार से मैंने लिखा कि वर्ष उन्नीस सौ संतानवे में व्यय, वही काम यहाँ भी किए हैं, तो एक हज़ार माइनस पाँच सौ बराबर पाँच सौ, उन्नीस सौ अंठानवे में व्यय बारह सौ पचास माइनस सात सौ पचास बराबर पाँच सौ, वर्ष उन्नीस सौ निन्यानवे में व्यय सत्रह सौ पचास माइनस पाँच सौ बारह सौ पचास, वर्ष दो हज़ार में व्यय पच्चीस सौ माइनस सात सौ पचास बराबर सत्रह सौ पचास, वर्ष दो हज़ार एक में व्यय पैंतीस सौ माइनस पच्चीस सौ बराबर एक हज़ार। तो यहाँ स्पष्ट हो जाता है कि सत्रह सौ पचास जो है ये सर्वाधिक व्यय है जो वर्ष 2000 में हुआ है। अतः स्पष्ट है कि वर्ष 2000 में व्यय सबसे अधिक था। तो इस प्रकार से हम लोग आज दूसरा यानी दस नंबर प्रश्न के अंतर्गत जितने भी प्रश्न थे चारों के चारों प्रश्न बना लिए हैं। आप लोग Shahi Pathshala के साथ बने रहिए और सिर्फ स्टैटिक्स के लिए नहीं, आपका BPSC Mains के लिए gs paper 1, gs paper 2 के लिए भी बहुत सारा हेल्प मैं करने वाला हूं। आपको जो प्रश्न मैं दूंगा उसको बनाकर आप हमारे telegram Channel पर पोस्ट कीजिए। हम आपके पोस्ट को पढ़ेंगे और मैं बताऊंगा कि इसमें आपको क्या सुधार करना है, क्या आप गलती कर रहे हैं, या आप जिस प्रकार से उत्तर लिख रहे हैं इस प्रकार इस तरह से यदि उत्तर लिखेंगे तो आपको कितना नंबर एग्जामिनेशन में एग्जामिनर के द्वारा दिया जाएगा। तो इन सारे बातों को लेकर के कुछ गेस्ट प्रश्न भी मैं आप लोग को दूंगा जो प्राथमिक स्तर पर पढ़ना चाहिए, उसको सबसे पहले पढ़िए। बहुत मेहनत मैं आपके साथ मिलकर करूंगा, कंधे से कंधा मिलाकर करूंगा। बने रहिए Shahi Pathshala के साथ। धन्यवाद।